तो वेलकम है गाइस, दोस्तों नमस्कार है आप सभी का। देखिए आप लोग एक पेपर रखे हैं I V S B O C के तहत। कौन सा पेपर? तो ये है आपका fundamental of web designing, ठीक है। इसमें पढ़ना क्या है, syllabus क्या रहेगा, क्वेश्चन कैसे आएंगे, ठीक है, इसका क्या क्या टॉपिक हमें मिलेगा, सब कुछ जानेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। देखिए ये जो पेपर है दोस्तों, जनरली वही लोग सेलेक्ट करते हैं जिनको कंप्यूटर में ज़्यादा इंटरेस्ट होता है, ठीक है, कंप्यूटर नॉलेज में, तो वही लोग इसको सेलेक्ट करते हैं। अब जान लेते हैं कि इसको कौन रख सकता है। तो B A B com B S C के तहत कोई भी कैंडिडेट जो semester 2 में है इसे रख सकता है, ठीक है, और एग्ज़ाम दे सकता है। पेपर कोड है इधर आपका वोकेशनल सब्जेक्ट है, ठीक है, और यहाँ पे फुल मार्क्स 100 होता है। इसमें आपका प्रैक्टिकल पेपर है, तो प्रैक्टिकल भी इसमें आपको करना होगा। अब चलिए देखते हैं इसमें पढ़ना क्या है। जनरली इसका आपको गेस पेपर नहीं मिलेगा, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत कम लोग रखते हैं और गेस पेपर इसमें मिलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। देखिए इसमें आपको पढ़ना क्या है, तो देखिए ये आपके जो टॉपिक है थोड़ा सा बड़ा है क्योंकि syllabus काफ़ी ज़्यादा है इसमें। ये सारे टॉपिक आपको पढ़ने हैं, ठीक है। जो लोग इंग्लिश में रखे हैं वो अच्छा है, हिंदी में रखें तो थोड़ा सा मुश्किल होगा क्योंकि यह पेपर जो है इंग्लिश पैटर्न पे आधारित है, उसको मैंने हिंदी में ट्रांसलेट कर दिया है, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं और हिंदी में नोट कर सकते हैं। चलिए अब हम लोग जानते हैं इसको। आपको दोस्तों बुक लिए हैं तो बुक से पढ़ना होगा। ये देखिए ये बुक है कुछ सजेस्टेड, ठीक है। और अगर आपके पास बुक नहीं है तो गेस पेपर, गेस पेपर भी नहीं है तो आपको मेरे बताए तरीके अनुसार इसको काम करके निपटाना होगा। चलिए देखते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं पेपर कितने मार्क्स का आएगा। तो दोस्तों पेपर 100 मार्क्स का आएगा, जिसमें इंटरनल होगा और एक्सटर्नल होगा। इंटरनल आपका 25 मार्क्स का, एक्सटर्नल 75 मार्क्स का होगा, ठीक है। अब देखिए क्या क्या पढ़ना है इसमें, वो चीज़ जान लेते हैं। तो इन सभी टॉपिक्स को अगर आपके सामने कॉपी पेन है तो नोट करते जाइएगा। पहला है इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर, कंप्यूटर किसे कहते हैं जी। नेक्स्ट है आपका जनरेशन जानना है, कंप्यूटर के generation, first generation, second generation, third generation, अभी तो 13 14 तक आ गया है, ठीक है। जनरेशन ऑफ कंप्यूटर। फिर आपको जानना है function of the different units, जैसे कि क्या इनपुट है क्या आउटपुट है, जैसे कि आपका कीबोर्ड इनपुट हो गया, माउस इनपुट हो गया, मॉनिटर आउटपुट हो गया, ठीक है। तो इनपुट यूनिट आउटपुट यूनिट के बारे में जानना है। नेक्स्ट है आपका मेमोरी यूनिट के बारे में जानना है, सीपीयू के बारे में जानना है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के बारे में। नेक्स्ट है आपका इनपुट एंड आउटपुट डिवाइस के बारे में जानना है, ठीक है। आगे देख लेते हैं। तो फिर हमें जानना होगा यहाँ पे टाइप ऑफ मेमोरीज के बारे में, बायोस, ठीक है। आ, इसमें बायोस हो गया आपका, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम जिसको बोलते हैं। फिर आपका हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर के बारे में जानना होगा। नेक्स्ट है इंट्रोडक्शन टू ऑपरेटिंग सिस्टम। फिर है आपका जी यू आई, यानी कि इसको क्या बोलते हैं यार, मैं बोल रहा हूँ, और जी you C you आई और जी यू आई, ठीक है, इनके बारे में जानना होगा। अगला है आपका फंक्शन ऑफ ओ एस, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम, ओ एस मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम।
आ, क्या इसका होता है यार, मैं भूल रहा हूँ, यूनिट, कुछ यूनिट होता है, ठीक है, कंट्रोल यूनिट सी यू होता है, सी यू आई, चलिए याद नहीं आ रहा है अभी। नेक्स्ट है आपका ट्रांसलेटर के बारे में जानना होगा, जिसमें कि ट्रांसलेटर बहुत सारे होता है, असेंबली ट्रांसलेटर होता है, ठीक है, कंप्लायर होता है, इंटरप्रेटर होता है। कंप्यूटर लैंग्वेज के बारे में जानना होगा, जैसे कि पाइथन हो गया, जावा हो गया, ठीक है। आगे देख लेते हैं, कोबोल हो गया, फोर्ट्रेन हो गया, बेसिक हो गया, इन सब के बारे में जानना होगा। नेक्स्ट है आपका इंट्रोडक्शन टू नेटवर्क के बारे में जानना होगा, टाइप ऑफ टोपोलॉजी, ठीक है। फिर जानना होगा आपको applications and advantage, device use in networking, इन सब के बारे में जानना होगा। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे फोर नंबर, तो इसमें आपको जानना होगा इंट्रोडक्शन टू इंटरनेट, इंटरनेट किसे कहते हैं, कैसे काम करता है, ठीक है। फिर जानना होगा एप्लीकेशन आईपी के बारे में, आईपी मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है। फिर आईपी एड्रेस क्या है, type of internet connection, W W W and web browser के बारे में जानना होगा। नेक्स्ट है आपका connecting to the internet E T C, ठीक है। आगे देख लेते हैं, तो हमारा नेक्स्ट है यहाँ पे basic terminology and hardware software required to access internet, U R L, hosting, D N S protocol, O S I model, search engine, ठीक है। फिर जानना होगा पब्लिशिंग वेब पेज के बारे में, सफरिंग द वेब यूजिंग के बारे में, ठीक है, ई गवर्नेंस के बारे में, वेबसाइट के बारे में, इन सब के बारे में जानना होगा। फिर है आपका यहाँ पे इंट्रोडक्शन टू एच टी एम एल, यानी कि हाइपर टेक्स्ट मार्क अप लैंग्वेज के बारे में जानना होगा। फॉन्ट स्टाइल के बारे में जानना होगा, जैसे लगाते हैं ना टेढ़ा दिख रहा है तो कोई सीधा दिख रहा है, कोई मोटा दिख रहा है, बोल्ड, ठीक है, इन सब के बारे में। हाइपर लिंक के बारे में जानना होगा, इमेज, ठीक है, इमेडिंग टेबल, सॉरी एम्बेडिंग टेबल्स, ठीक है, इनलाइन फ्रेम, तो ये जितने भी चीज़ें हैं इन सब के बारे में आपको जानना होगा। वेब पेज क्या होता है, वेब पेज स्ट्रक्चर क्या होता है, कॉलम क्या होता है, फॉन्ट क्या होता है। दोस्तों ये टॉपिक बहुत ही लंबा है, मैंने शुरू में ही बता दिया है। सी एस एस के बारे में जानना होगा, सी एस एस का इंट्रोडक्शन क्या है, ठीक है, सिलेक्टर्स आई डी के बारे में जानना होगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका class style, styling, background, font, इन सब के बारे में आपको जानना होगा। और देख लीजिए ये सभी टॉपिक हैं आपके, इतने टॉपिक पढ़ने हैं, हिंदी में मैंने दे दिया है। इन सब टॉपिक को आपको क्या करना है, एक कंप्यूटर का बुक आता है लूसेंट का, पचहत्तर रुपया लेता है, आप उसे पढ़ सकते हैं। अगर इतना नहीं पढ़ना है, बुक नहीं लेना है, तो आप इन सभी टॉपिक को एक एक करके जितना भी टॉपिक है छोटा छोटा, जहाँ पे जैसे कॉमा आ गया, जैसे कि यहाँ पे basic terminology and hardware software, ठीक है, यहाँ तक आ गया है रिक्वायर्ड टू एक्सेस इंटरनेट।
ठीक है। और फिर यहाँ पे बस इतना दूर तक यहाँ पे आपको सर्च मारना है गूगल से। फिर उसके बाद यहाँ पे आएगा प्रोटोकॉल, तो प्रोटोकॉल सर्च मारिए इंटरनेट प्रोटोकॉल के बारे में। फिर आपका O S I model, O S I model लिखिए इंटरनेट पे, गूगल पे, और सर्च मारिए दोस्तों। और जितना भी आता है उन सबको पढ़िए और जो आपको समझ में आता है उसको नोट करते जाइएगा। इस तरह से दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। ये पेपर वाकई में आपका टफ रहने वाला है, मैं झूठ नहीं बोलूँगा, इसलिए आपको थोड़ा सा मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा, ठीक है। ये पेपर <laughs> थोड़ा सा टफ है। मिलते हैं अगले वीडियो में। इसका PDF का लिंक मैंने वीडियो का डिस्क्रिप्शन में पिन कर दिया है, वहाँ से इसको डाउनलोड करके देख सकते हैं। बाकी जितने भी टॉपिक हैं सबको गूगल में सर्च मार मार के पढ़िए। और इसमें प्रैक्टिकल अगर आपका नॉलेज नहीं है ना तो मज़ा नहीं आएगा पढ़ने में। प्रैक्टिकल नॉलेज कहने का मतलब कंप्यूटर में अगर आपने काम नहीं किया है तो फिर ये दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। इसलिए थोड़ा बहुत आप जितना हो सके पढ़ाई कर लीजिए अच्छे से, और अगर कंप्यूटर मिल रहा है तो प्रैक्टिकल नॉलेज ले लीजिए, ठीक है। बाय।